Total solution milan में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आज का वीडियो जो लाया है एक Mosquito Killer Bat के ऊपर। तो मैं पहले भी वीडियो में बताया था कि Mosquito Killer Bat अगर गंदा हो जाता है, धूल मिट्टी जम जाता है तो उसको कैसे साफ़ करते हैं, तो वो भी आज दिखाएंगे। और एक डेड मॉस्किटो बैट है तो उसको कैसे रिपेयर करेंगे वो भी देखेंगे। डेड मतलब उसका एलईडी तो ग्लो कर रहा है लेकिन उसमें कोई भी फ्लैश नहीं हो रहा है। तो दोस्तों तो उसको भी हम रिपेयर करके दिखाएंगे कि कैसे उसको रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों ये वही गंदा वाला बैट है, तो इसके अंदर बहुत सारा धूल मिट्टी और झूल लगा हुआ है। तो इसको कैसे आप साफ़ करेंगे, तो देखिए इसको पकड़ के कोई टेबल ऐसा कुछ में आप ऐसे सीधा जोर से मारिए, दो चार बार ऐसे करके सीधा। तो डंडी वाला हिस्सा नहीं लगना चाहिए, सिर्फ गोल वाला हिस्सा कोई आप इसके ऊपर पीटिए। तो पीटने से क्या हुआ, इसका अंदर जो धूल मिट्टी रहेगा और झूल रहेगा वो पूरा साफ हो जाएगा, एकदम क्लीन, बिना बैट को खोले हुए। तो देखिए मैंने ज़ोर ज़ोर से थोड़ा मारना पड़ेगा लेकिन सीधा मारना पड़ेगा दोस्तों। अगर गलती से थोड़ा काट करके मार दीजिए तो वो टूट सकता है, आपको सपाट करके पूरा मारना है। तो देखिए इसके अंदर जो धूल मिट्टी है सब बाहर निकल रहा है। तो थोड़ा और रह जाएगा तो और भी हम दो चार बार इसको पीटेंगे। तो पीटने के बाद जो भी रहेगा सब निकल जाएगा दोस्तों। तो देखिए मैं फिर से एक बार ट्राई करके दिखाता हूँ। तो देखिए ऐसे करके आप इसको सपाट हिस्से में मारिए। तो ऐसे करके मारने से क्या होता है, इसके अंदर जो धूल मिट्टी रहता है तो सब साफ हो जाता है। देखिए कितना सारा इसके अंदर गंदगी था तो सब साफ हो गया। उसके बाद आप ब्रश के मदद से इसको पोंछ सकते हैं। तो देखिए ये वाला जो बैट है ये डेड है दोस्तों, तो इसको हम आज रिपेयर करेंगे। तो इसके अंदर देखिए मैं उंगली डाल के दिखा रहा हूँ, इसमें कोई फ्लैश नहीं हो रहा है। तो आप लोग ऐसे उंगली मत डालो, क्योंकि मैंने स्क्रू ड्राइवर से पहले इसको <laughs> चेक कर लिया, उसके बाद देखिए उसके बाद ही उंगली डाला। तो आप लोग उंगली मत डालो, क्योंकि हर वक्त शौक तो लगता है हम लोगों को, प्रैक्टिस हो गया। तो जो नया टेक्नीशियन है उन लोगों के लिए ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है दोस्तों। तो इस बैट का जो स्क्रू है हम सारे खोल लेंगे।
खोलने के बाद इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे कि कैसे इसका रिपेयर कर सकते हैं। तो इसका देखिए बैटरी जो है इसमें 0.5 पॉइंट mm का, 0.5 मिली का जो बैटरी लगा हुआ है चार वोल्ट का। तो इसका वोल्टेज पहले हम नाप लेंगे। थोड़ा सा भी वोल्टेज होने से एलईडी ग्लो करता है, इसलिए इसका वोल्टेज नापना ज़रूरी है दोस्तों। तो हम मीटर को डीसी ट्वेंटी मोड में रख के इसका जो वोल्टेज नापना चाहिए वो लगभग चार वोल्ट के करीब मिलना चाहिए। तो देखिए दोस्तों फोर पॉइंट टू नाइन दिखा रहा है, मतलब मेरा बैटरी जो है सही है। तो मैं बैटरी का पॉजिटिव हिस्सा हम खोल लेंगे, पॉजिटिव वाला वायर। तो उसके खोलने के बाद इस ड्राइवर को हम ड्राइवर किट को बाहर निकाल लेंगे। तो स्क्रू को खोल के, तो देखिए हमने स्क्रू को खोल दिया है। अभी इसका जो मीटर को कॉन्टिन्यूटी मोड में रख के इसका कूल टेस्टिंग करेंगे, कॉन्टिन्यूटी मोड में रख के, क्योंकि अक्सर शॉर्ट होने पे ऐसा प्रॉब्लम आता है दोस्तों। तो हम सारी शॉर्टिंग चेक करेंगे। ऊपर जो 2000 वोल्ट का कैपेसिटर है उसका शॉर्टिंग चेक करेंगे। तो इसमें दो फ़ायदा है दोस्तों, अगर नेट भी शॉर्ट होता है तब भी पता चल जाता है। उसके बाद 332 वाला जो पीएफ रहता है उसको भी हम चेक करेंगे, 222 भी रहता है, तो उधर भी हमको शॉर्ट नहीं मिला। और ये ड्राइवर का कॉन्टिन्यूटी हम चेक करेंगे, ये मीटर से नेगेटिव वाला वोल्टेज आता है। और उसके बाद ये दूसरा वाला भी पिन हम चेक करेंगे यहीं पे, तो सारा वैल्यू जो हमको वो दिखा रहा है दोस्तों। अभी जो है सब तो चेक कर लिया, बोर्ड एकदम क्लियर है दोस्तों। तो अभी क्या करेंगे, ये ट्रांजिस्टर एक लगा हुआ है, इसको भी चेक करेंगे। इसका नंबर है आठ सौ बिरासी पी, डी आठ सौ बिरासी पी। तो इसको हम चेक करेंगे, इसका कलेक्टर और एमीटर के साथ इसका कॉन्टिन्यूटी चेक करेंगे और बेस के साथ भी चेक करेंगे। तो दोस्तों इसका बेस और एमीटर के साथ कॉन्टिन्यूटी मिल रहा है, लेकिन बेस और कलेक्टर के साथ कॉन्टिन्यूटी नहीं मिल रहा है और एमीटर और कलेक्टर के साथ कॉन्टिन्यूटी नहीं मिल रहा है। तो मतलब ये वाला जो ट्रांजिस्टर है ख़राब हो सकता है। तो इसका थोड़ा लेग को काट लेंगे, काट के इसको सही से कैसे हम उठा सकते वो हम दिखाएंगे, क्योंकि अक्सर इसको उठाने के टाइम पे जो है बोर्ड का फॉयल जो है उखड़ जाता है, ज़्यादातर मैंने देखा है जो नया बंदा है। तो देख लीजिए, इसको आप सोल्डर कर दीजिए, तीनों पिन को एक साथ सोल्डर कर दीजिए।
तो आसानी से ये बाहर निकल आएगा दोस्तों। तो तीनों पिन को मैंने एक साथ सोल्डर कर दिया दोस्तों। अभी ट्रांजिस्टर को एक हाथ से पकड़िए और आयरन के उस आयरन को जो है ट्रांजिस्टर के लेग के ऊपर पकड़ने से जो तीनों पिन का जो शोल्डर है वो पिघल जाएगा और ट्रांजिस्टर आसानी से बाहर निकल आएगा दोस्तों। ये देखिए कितना आसान से ये बाहर निकल गया। तो अभी इसके अंदर आ, तो शॉर्टिंग तो है, अभी इसको चेक करेंगे कि इसका शॉर्ट है या बोर्ड का शॉर्ट है। तो मीटर को मैं कंटिन्यूटी मोड में रख के इसका जो बीच वाला हिस्सा है जो कलेक्टर है उसके साथ हम एमीटर और बेस का चेक करेंगे दोस्तों कंटिन्यूटी। तो देखिए इधर तो वैल्यू सही दिखा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं दिखा रहा है दोस्तों। लेकिन इसका जो एमीटर और बेस है उसके साथ जो है एक कंटिन्यूटी हमको मिल रहा है। तो देखिए एमीटर और बेस के साथ एक कंटिन्यूटी मिल रहा है हमको। तो इससे पता क्या चलता है ये ट्रांजिस्टर जो है ख़राब हो गया। तो इसका नंबर है देखिए आठ सौ बिरासी लिखा हुआ है इसमें। तो हम इसको चेंज करेंगे, इसके जगह में दूसरा सेम आईसी जो है वो हम बैठाएंगे। देखिए ये वाला है, ये वाला भी ये लिखा हुआ है इसमें आठ सौ बिरासी। तो यही हम बैठाएंगे उधर। तो अच्छे से देख लीजिए, मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ इसका नंबर। तो सेम टू सेम जैसा था वैसा बैठाइए, अगर भूल जाते हैं तो कोई बात नहीं। तो एक बात ध्यान रखिए, इसका जो एमीटर है वो बैटरी के नेगेटिव पॉइंट के साथ जुड़ा होना चाहिए, जो कि देखिए ये ड्राइवर के साथ जुड़ा है। ड्राइवर के एक नंबर जो पिन है लेफ्ट साइड में नीचे वाला, वो एक नंबर पकड़ के हम बोल रहे हैं दोस्तों। तो यहीं पे देखिए सीधा इसको ऐसे बैठाना है, सीधा उल्टा साइड करके। देखिए इसका जो एमीटर है ट्रांजिस्टर का, उसका लेफ्ट साइड में जो है एमीटर है दोस्तों, लेफ्ट साइड में, जो कि उल्टा पकड़ने से राइट साइड होता है। तो देखिए इसका जो पॉजिटिव वाला पॉइंट है वो सीधा कलेक्टर में जाएगा, जो कि ट्रांजिस्टर का मिडिल वाला पिन है, तो उसमें जाएगा। ये देखिए, और यहीं पे जो एमीटर है दोस्तों, एमीटर सीधा बैटरी कनेक्टर में आता है। हम दिखाएंगे आपको चेक करके ड्राइवर का जो कंटिन्यूटी मिलता है। ये वाला, ये वाला देखिए एमीटर है, ये इन्वर्टर का कनेक्शन सीधा बैटरी से आता है ड्राइवर में, और ड्राइवर के दूसरा पिन से, मतलब ड्राइवर के चार नंबर पिन में आता है बैटरी कनेक्टर से। उसके बाद एक नंबर पिन होके जो ट्रांजिस्टर है उसका एमीटर में जाता है। और दोस्तों मिडिल वाला पिन में जो बैटरी वोल्टेज आता है सीधा डायरेक्ट, और वही से दो नंबर पिन में ड्राइवर का जाता है। तो ड्राइवर का दो नंबर पिन में जाने के बाद ड्राइवर का दो नंबर पिन से ड्राइवर का जो तीन नंबर पिन है उसमें सात से आठ ओम्स रहता है। तो वही पे एक वन के का रजिस्टर लगा के उसका बेस के साथ स्विचिंग होता है दोस्तों। तो देखिए मैं ट्रैक दिखा रहा हूँ, ये देखिए बैटरी का जो नेगेटिव है सीधा बोर्ड का ये वाला फॉइल है, यहाँ से सीधा जाके ड्राइवर का चार नंबर पिन में जा रहा है और चार नंबर पिन से एक नंबर पिन तक एक कॉन्टिन्यूटी मिलता है। हम दिखाते हैं आपको, लगभग वन से टू ओम्स दिखाएगा। देखिए वन ओम्स दिखा रहा है। तो वो कॉइल होके तो ट्रांजिस्टर का जो एमीटर है दोस्तों उसमें आता है। और जो मिडिल वाला पिन है दोस्तों वो कलेक्टर है बैटरी का। जो देखिए ये रेड वाला जो वायर है दोस्तों, बैटरी का वायर है, मैं दिखा रहा हूँ। ये पॉजिटिव है दोस्तों। तो पॉजिटिव फोर वोल्ट जो है ये स्विच होके, माइक्रो स्विच होके, स्विच होके आ, सीधा मिडिल पिन में जो कि कलेक्टर है ट्रांजिस्टर का, तो उसमें आता है। उसके बाद जो ड्राइवर का दूसरा आ, पिन है, दूसरा नंबर पिन है, वहीं पे जाता है। देखिए तो दूसरा नंबर पिन से तीसरा नंबर पिन के अंदर जो है पाँच से एट ओम्स तक रहता है। तो तीसरा नंबर पिन से दोस्तों जो कि एक रजिस्टर लगा रहता है, जो कि वन के या नौ सौ ओम्स का रहता है दोस्तों। तो वही से सीधा देखिए इसका जो बेस है, बेस तक कनेक्शन आया है। देखिए ये ऐसे दो नंबर पिन और उसके बाद दो नंबर पिन से सीधा है देखिए तीन नंबर पिन तक एक कॉन्टिन्यूटी मिलता है एट ओम्स तक। तो उसके बाद तीन नंबर पिन से जो एक रजिस्टर लगा के आईसी का जो बेस है उसमें कनेक्शन जाता है फॉइल लाइन। ये देखिए ये वाला रजिस्टर है, इसको लगा के सीधा वो कनेक्शन जाता है आईसी का बेस में। तब जाके ये इसमें स्विचिंग होता है ड्राइवर में, और ड्राइवर का जो आउटपुट है जहाँ पे आप आपका जो पाँच नंबर और छः नंबर पिन से हाई वोल्टेज निकल के तीन सौ बत्तीस जे का जो दो पी एफ है उससे फिल्टर होने के बाद आ, जो 2000 वोल्ट का कैपेसिटर है उसमें जाता है दोस्तों। तो देखिए ये बेस है। तो अभी हम इसको सोल्डर कर देते हैं दोस्तों।
तो आप लोगों को अगर समझने में कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट करके आप लोग बता सकते हो। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। और दोस्तों मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके आप दो सौ बीस तक वीडियो डाला हुआ है, उसको तरह तरह चीज़ के ऊपर डाला हुआ है, तो उसको देख के आप लोग उससे कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिलेगा। आप लोग ज़रूर प्लेलिस्ट को देखिए दोस्तों। तो मैंने जल्दी से बैटरी को सोल्ड करके इसको सेट कर लेता हूँ। उसके बाद बैट को हम आपको ऑन करके और फ्लैश करके दिखाएंगे कि ये वाला बैट सही हुआ है या नहीं हुआ है। तो अगर सही नहीं होता है तो फिर नेक्स्ट स्टेप देखेंगे क्या करना पड़ेगा। तो हमको पता है सही हो गया, इसीलिए इसका जो ढक्कन वगैरह मैंने लगा दिया है। तो देखिए इसका जो फ्लैशिंग अभी चेक करेंगे तो देखिए ये बढ़िया से फ्लैश हो रहा है दोस्तों। नज़दीक से मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो देखिए देखिए अच्छे से फ्लैश हो रहा है, दोनों तरफ भी फ्लैश हो रहा है। तो दोस्तों ऐसे प्रॉब्लम अगर आप लोगों को पास आता है तो आप ऐसे इसको रिपेयर कर सकते हो। तो okay, thank you watching my video.